हेलो गाइज एक बार फिर स्वागत है आपको अपने यूटूब चैनल मिकफर मनी तो आज की वीडियो में हम बताएंगे कि आप फिर प्ले स्टोर में कोई एप अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे डाउनलोड नहीं हो पाता खुब कोशिस करने बाद भी हमारे डाउनलोड पैंडिंग दिखाता है या फिर दिस एप कैनोट भी नाउनलोड किसी तरह का मेसिज दिखाया जाता है तो दोस्तों आप इस प्रोब्लम को कैसे सोल्ड कर सकते हैं कुछ ही मिन्टों में तो दोस्तों वीडियो पर बने रही है अगर वीडियो अच्छा लगेती आर लाइक जरूर कर देना चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर देना तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है तो सबसे पहली बात आपको यह जो आप अपने प्ला प् दिखाई देगा ठीक है इस पर आपको किलिक कर देना है उसके नीचे आप जाएंगे तो यहां पर आपको एक सेटिंग्स का ओप्शन दिखाई देता है सेटिंग्स पर आप किलिक कर देना है फिर उसके बाद आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहां पर एक ओप्शन है यह सेट्टिंग इनको डूसरी जो सेट्टिंग ऑ come week में चले जांए ठीक है लुक rifag gettinney फिर इसके बाद जो भी आपकी में उस पर आपको किलिक कर देना है इस में आपके सभी है दिखाई देगी इसल reporting अधके बाद आपको जो आपके पर पशच्टार है उस कर देना है तो मैं यहाँ पर पर पर्ले स्ट्र को यहाँ पर मैं आप मैंने एप्लिक कर दिया तो यह फूठ Junior लीखाई रहा है है storage डाटा यूसेद पर मिश्ट नोटिफिकेश्यन उपनी ट्वाल्ट यहाँ पर आपको फर्श्ट मेन जो स्टोरेज का ओप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है फिर उसके बाद यहां पर आपको दो ओप्शन दिखाई दे रहा है किलियर डाटा किलियर कैट्स तो यहाँ पर आपको किलियर डाटा कर देना है यहाँ पर आपको किलिक करते ही यह किलियर डाटा हो जाएगा ठीक है यह दोन्हों सेटिंग्स आप कर लेंगे तो आपको कभी भी यह प्रोब्लम डाउनलोड पेंडिंग या कैनोट पी इस एप डाउलोड यह किसी परकार की प्रॉलम देखने को नहीं मिलेगे तो दोस्तों यह वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि मेरे कॉमेंट में यह मेसीज आया था कि भाई पले स्टोर में डाउनलोड नहीं हो रहा है तो इसके लिए कुछ वीडियो मनाई अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर नए हो तो चैनल को भी भाई सब्सक्राइब चलूर करके जाना तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्ट वीडियो में धन्यवाद